विधान मंडल के शीत कालीन सत्र में समाजवादी पार्टी ने सरकार के खिलाफ आकरमक रुख अपनाया इस दोरान सपा के दोनों सद्नों के सदस्यों ने नागरिक्ता संसोधन कानून बेलोजगारी महंगाई महलाओं पर हो रहे अत्याचार और गन्ना धान सहित आलू किसानों की समस्याओं को लेकर योगी सरकार पर जम कर निशाना साधा इस सत्र में विपक्ष ने अप्राद व्रद्धी और कानून विवस्था जैसे मुद्धे को लेकर सरकार की घेराबंदी की जिससे सदन में पहले दिन ही जम कर हंगामा हुआ सदन की कारवाई सुचारू और विवस्थित धंग से चलाने के लिए सर्विदल बैठक में एक दिन पहले ही विधानसबा ध्यक्ष ने सभी दलों की नेताओं से सहयोग का अग्रह किया था जबकि विपक्ष ने सरकार की कारशयली पर ही सवालिया निशान खड़ा कर दिया इस दोरान कॉंग्रेस सहीद बसपा और सपा के सदस्यों ने जम कर हंगामा किया और वेल में आकर तख्तियां लेकर सरकार के खिलाप नारे बाजी भी की जिसकी वज़ा से सत्र को कई बार स्थकित भी करना पड़ा विपक्ष के मताबिक सरकार लोकतांतरिक मुल्यों को इससे आज पूरा देश नहीं पूरी दुनिया में उत्तर प्रदेश की छवी पर एक प्रश्म चिन लग गया है उन्डाओं की घटना ले ले मैनपुरी की घटना ले ले संभल की घटना ले ले हर तरफ बेटियों के साथ बलतकार हो रहा है और उनको जिंदा जला दिया ज हमने अपने आपको आग लगा ली आज वो अस्पताल में हैं लगातार कॉंग्रेस पार्टी संघर्श कर रहे हैं ये सडकों पर हम सिर्फ इतना चाहते थे कि आज इस पर चर्चा हो वीडियो जनरलिस्ट मोहमत इमरान के साथ रजनीश चवी जनमतनी उस्दक नव